नमस्ते प्यारे बच्चों, आज हम सुनेंगे नव्यनजन से जुरी एक अच्छी सी कहानी तो सब रेडी हैं, चलिए सुनते हैं एक नव्यनजन से जुरी कहानी इस कहानी में है न से नीतू जो आज बहुत खुश है और ये क्यों खुश है चलिए जानते हैं, क्योंकि आज नीतों की नानी आ रही है, आप भी खुश होते हो ना चम नानी घर पे आती है, तो आज नीतों की नानी आ रही है, पर नानी रहती है नदी के उस पार, तो नानी कैसे आएगी, नानी आई है नाव में, न से नाव में, और नानी के पास क्या है? नानी के पास है नीला जोला और नीले जोले में नानी लाई है नीतु के लिए बहुत सा समा क्या लाईए चलिए देखते है न से नारंगी न से नीबू न से नमक पारे न से नमक की थैली और न से नीले रंग का कलम तो नीतु को तो आज बहुत सारा समान मिलने वाला है नानी से तो ये थी कहानी न की तो हमने कौन-कौन से शब सीखे न से? न से नीतु न से नानी न से नानी का नीला छोला न से नाफ न से नारंगी न से नीबू न से नमक पारे न से नमक और न से नीडे रंग का कलम क्या आप और शब्द सोच सकते हैं न वेंजन से? सोचो, सोचो, सोचो और फिर हम अपनी मम्मी को बताएंगे न वेंजन से जुड़े शब्द और अंद में मेरी तरफ से न से नमस्ते और अंद में आप और शब्द से नमक पारे